का स्वागत है हमारे TechHindi YouTube channel में। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं yono SBI। जी हाँ दोस्तों, आपको पता ही होगा स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का जो yono SBI application है उसमें कुछ नया अपडेट आया हुआ है। तो आप आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि वो नया अपडेट क्या है। दोस्तों आपका जो ओल्ड वर्जन है, जैसे कि जो पहले हम योनो इस्तेमाल करते थे, वो कुछ इस तरीके का ओपन होता है जब भी हम ओपन करते हैं एम पिन और यूज़र आईडी के ज़रिए। लेकिन उसमें कुछ नया अपडेट आया हुआ है, हम आपको बता देते हैं वो अपडेट आपको कैसे मिलने वाला है और आप उसमें क्या-क्या कर सकते हैं, वो सारा कुछ इस वीडियो में हम बताने वाले हैं और वीडियो को आपको लास्ट तक देखते रहना है। चलिए हम वीडियो को कर देते हैं शुरू। सबसे पहले क्या करना है, आपको अपना योनो एप्लीकेशन को अपडेट कर लेना है। जी हाँ दोस्तों, ये है yono SBI लाइट नहीं है दोस्तों, yono SBI की हम बात कर रहे हैं। हमारे पास दोनों एप्लीकेशन है, यहाँ है योनो लाइट और यहाँ पे है yono SBI। तो आपको yono SBI application को अपडेट कर लेना है। चलिए हम अपडेट कर लेते हैं। दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पे जो है हमारा अपडेट मांग रहा है, हमें अपडेट कर देना है। अपडेट हो चुका है दोस्तों, हम अभी इसे ओपन कर लेते हैं। अभी दोस्तों देख सकते हैं आपका जो है इंटरफेस कुछ इस तरीके का खुलेगा। जब भी आप यहाँ पे आएंगे तो आपका इंटरफेस कुछ इस तरीके का खुलने वाला है। लेकिन आप देख सकते हैं यहाँ पे लॉगिन लिखा हुआ है, तो लॉगिन पे जब आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपका वही सिंपल है। जब आप अपना एम पिन डाल के लॉगिन करते हैं तो यहाँ पे कुछ चेंज तो है नहीं, यहाँ पे कोई चेंजिंग तो है नहीं दोस्तों। एक चेंजिंग इसमें आई है, वो हम आपको आगे वीडियो में बताने वाले हैं। चलिए हम इसे लॉगआउट कर देते हैं। अभी दोस्तों देख सकते हैं आपको यहाँ पे व्यू बैलेंस का ऊपर ही ऑप्शन आ रहा है। पहले जो आपको अंदर जाके चेक करना पड़ता था, अभी आप ऊपर क्लिक करेंगे और यहाँ पे एक एम पिन डालेंगे। अगर आपको इसको राइट में कर देते हैं स्वाइप तो आपको यूज़र आईडी डालना पड़ेगा, और अगर आप ऐसे ही रहने देते हैं तो आपको यहाँ पे एम पिन डालना पड़ेगा। जैसे आप अपना एम पिन डालते हैं तो आपका बैलेंस शो हो जाएगा। दोस्तों हमारे अकाउंट में जो भी बैलेंस है आप देख सकते हैं यहाँ पे शो कर रहा है। जैसे आप अपना एम पिन डालते हैं तो आपका यहाँ पे बैलेंस शो करने लगेगा। आप देख सकते हैं व्यू ट्रांजेक्शन लिखा हुआ, आपको इस पर क्लिक करना है। उसके बाद आप देख सकते हैं यहाँ पे आपने जितना ट्रांजेक्शन किया वो सारे शो कर रहे हैं। आप देख सकते हैं दोस्तों, इस तरीके से आप यहाँ से देख भी सकते हैं। चलिए हम बैक चले जाते हैं यहाँ से, आगे चला हम आपको और बता देते हैं। दोस्तों आप यहाँ देख ही सकते हैं जो क्विक पे है ये तो अभी काम नहीं कर रहा है, लेकिन उम्मीद है आगे ये ज़रूर काम करने लगेगा। चलिए हम पहले चले जाते हैं अपने yono SBI के अंदर, फिर हम आपको अंदर की जो एक सेटिंग है उसे बता देते हैं। दोस्तों जैसे आप यहाँ पे आ जाते हैं तो आप यहाँ पे देखिए सर्विस सर्विस रिक्वेस्ट का ऑप्शन आ रहा है, आपको इस पर क्लिक करना है। उसके बाद में आपको सेटिंग का ऑप्शन दिख रहा है, आपको इस पर जाना है। और यहाँ पे आप दोस्तों देख सकते हैं एक जो फीचर है ये एक्टिवेट हुआ है इसके अंदर, enable disable biometric for YONO access. दोस्तों आपको इस पर क्लिक कर देना है। उसके बाद में आपको दोस्तों यहाँ से इनेबल कर देना है, ओके कर देना है, टर्म एंड कंडीशन को आपको चेक कर देना है, उसके बाद में सबमिट कर देना है। आप देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पे बता रहा है हमें हमारा fingerprint लगाने के लिए, फिंगर लगाने के लिए। दोस्तों अगर आपके मोबाइल फ़ोन में फिंगर का सेंसर है तो आपको भी अपना फिंगर लगा सकते हैं यहाँ पे।
जैसे ही आप अपना फिंगर लगाएंगे।
उसके बाद दोस्तों आपके मोबाइल पे एक ओटीपी आएगी, ओटीपी का आपको यहाँ पे डाल देना है। चलिए हम आपको ओटीपी डाल देते हैं। उसके बाद में आपको सबमिट कर देना है। दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पे लिखा आ रहा है touch ID has been enable. अब आपको ओके कर देना है। हम चलिए यहाँ से लॉगआउट कर देते हैं। दोस्तों अभी आप व्यू बैलेंस पे क्लिक करिए, अब आप देख सकते हैं यहाँ पे पहले ये fingerprint का ऑप्शन नहीं आ रहा था, अभी ये fingerprint का ऑप्शन आ रहा है। अगर आप अपना फिंगर यहाँ पे टच करते हैं दोस्तों, चलिए हम आपको टच करके दिखा देते हैं। बायोमेट्रिक पे आपको क्लिक करना है, उसके बाद में आपको अपना फिंगर यहाँ पे टच करना है। ये देख सकते हैं जैसे हमने अपना फिंगर टच किया दोस्तों, हमारा बैलेंस कितना है दोस्तों। आप ऐसे ही अपना बैलेंस चेक कर सकते हैं यहाँ से अपने fingerprint के जरिए दोस्तों। तो कितना आसान है दोस्तों। अभी new update आया हुआ था दोस्तों, तो हमने सोचा अपने दोस्तों को बता देते हैं। अगर आपको इसमें कोई नया फीचर हो तो आप ज़रूर उसे इस्तेमाल करिएगा। हमें जितना मालूम था हमने आपको बताया दोस्तों। आपको यहाँ पे अपना बैलेंस चेक करने के लिए ज़रूरी नहीं है कि आप अपना एम पिन डालें या यूज़र आईडी डालें। आप अपना fingerprint पे आप क्लिक करिए और उसके बाद में आप अपना फिंगर रखिए। ये देखिए सक्सेसफुल हो गया। अभी आपका बैलेंस दिख जाएगा दोस्तों। बस इस तरीके से आप अपना बैलेंस चेक कर सकते हैं एक ही क्लिक में। तो दोस्तों आज की वीडियो आपको कैसी लगी? अगर आज की वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो channel को subscribe, video को like कर देना है दोस्तों। फिर मिलते हैं अगली वीडियो में दोस्तों। Good bye.